हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उज्जवल रवि और आप देख रहे हैं Gyan Churan. DRDO इस समय एक ऐसी मिसाइल बना रहा है जिसकी तैनाती होने के बाद भारतीय सेना की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। साथ ही दुश्मन के जंगी जहाज किसी भी तरह की हरकत करने से पहले थोड़ा सोचेंगे, क्योंकि ये एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। nasm-mr मतलब naval anti ship missile, MR का मतलब मीडियम रेंज यानी मध्यम दूरी की मिसाइल माना जा रहा है। इस मिसाइल का वजन 750 केजी होगा। यह करीब 15 से 17 फीट लंबी होगी। इसमें बूस्टर भी शामिल होंगे। इसका डायमीटर 1.8 फीट होगा। इस मिसाइल पे 150 केजी वजनी वॉरहेड लगाया जा सकेगा। इसका रॉकेट सॉलिड प्रोपेलेंट पर चलेगा। साथ ही टर्बोफैन इसे गति प्रदान करेगी। फिलहाल इसकी ऑपरेशनल रेंज 150 किलोमीटर से 350 किलोमीटर मानी जा रही है। यह अधिकतम 50 मीटर से 4 किलोमीटर की ऊंचाई तक जाकर हमला कर पाएगा। इसकी अधिकतम गति 988 किलोमीटर पर आवर के आसपास होगी। टारगेट पर हमला करते वक्त यह बीच रास्ते में अपनी दिशा में बदलाव कर सकता है। इसे इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम के आधार पर गाइड किया जाएगा। साथ ही इसमें सैटेलाइट गाइडेंस की भी सुविधा होगी। इसे लॉन्च करने के लिए युद्धपोत, एचएएल, तेजस और भविष्य में आने वाले फाइटर जेट उपयुक्त माने जा रहे हैं। यह असल में एक harpoon class antiship missile है। मध्यम दूरी पर दुश्मन को धूल चटाने के लिए यह मिसाइल बेहद कारगर साबित होगी। इस मिसाइल के बनने और तैनाती के बाद भारत की तटीय सुरक्षा में काफी इजाफा होगा। और आपको क्या लगता है, भारत को इसकी रेंज और ज्यादा बढ़ानी चाहिए? मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। थैंक यू दोस्तों, please like share and subscribe.